आज की सबसे बड़ी खबर राजस्थान के सियासी संकट से जुड़ी हुई आ रही है, जिसमें अब कहा जा रहा है कि वो संकट टल चुका है। कांग्रेस ने दावा किया है कि राजस्थान विवाद में राहुल गांधी ने गहलोत और सचिन पायलट दोनों से बात की है। राजस्थान पहुँचे कांग्रेस के पर्यवेक्षकों के मुताबिक राहुल गांधी ने सुरजेवाला के फोन से CM Ashok Gehlot से बात की। यही नहीं, राहुल सुबह सचिन पायलट के भी संपर्क में थे। यही नहीं, कांग्रेस की तरफ से सचिन पायलट को साफ संदेश दिया गया है कि उनकी वापसी के सारे रास्ते अभी भी खुले हुए हैं। तो ये रास्ते खुले हुए हैं, इसका साफ मतलब ये है कि जो भी विवाद या जो भी आपत्तियाँ सचिन पायलट को थीं, उनके बावजूद मान मनोबल की तरह हम देख सकते हैं या यूँ कह सकते हैं कि अपने एक मध्य प्रदेश में बड़े साथी को खोने के बाद, Jyotiraditya Scindia को खोने के बाद अब कांग्रेस पार्टी फूक फूक कर कदम आगे बढ़ाना चाहती है, क्योंकि वो नहीं चाहती कि सचिन पायलट भी कहीं और का रुख करें। और ऐसे में राहुल गांधी का ये जेस्चर सचिन पायलट के लिए क्या मतलब रखता है, सचिन पायलट इस पर क्या सोचते हैं, ये अपने आप में अहम होगा, क्योंकि इस तरह की जानकारी आ रही है कि राहुल गांधी ने पहले अशोक गहलोत से बात की थी सुबह के वक्त फोन में, और उसी दौरान ये भी कहा जा रहा था कि लगातार सचिन पायलट से वो संपर्क में थे। सचिन पायलट को वापस विधायक दल की बैठक में शामिल होने के लिए कहा गया था, हालाँकि वो विधायक दल की बैठक में शामिल नहीं हुए थे। इधर सचिन पायलट खेमे से ये भी जानकारी आ रही है कि सचिन बीजेपी में तो नहीं जाएँगे, लेकिन वो अपनी पार्टी बना सकते हैं। इन तमाम खबरों के बीच सचिन पायलट के लिए खबर कि अभी भी सारे रास्ते कांग्रेस पार्टी के लिए उनके सामने खुले हुए हैं।